श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आप सभी का दिन शुभ और मंगलमय हो। भगवान शिव आप सभी की मनोकामनाएं पूर्ण करें। आज सुनिए सावन मास महात्म्य में आगे की कथा और इस Video के लास्ट में भी हर बार की तरह एक कहानी आज आप सुनेंगे। भगवान शिव देवी पार्वती से कह रहे हैं, हे पार्वती, अब श्राद्ध के विषय में मैं कुछ जरूरी बातें बताऊंगा, ध्यानपूर्वक सुनो। पार्वती, सवेरे तीन मुहूर्त तक प्रातःकाल, फिर तीन मुहूर्त संगव काल, फिर तीन मुहूर्त मध्याह्न काल और उसके बाद तीन मुहूर्त अपराह्न काल होता है। इसके बाद तीन मुहूर्त तक सायंकाल होता है, उसमें श्राद्ध नहीं करना चाहिए। कुश के अग्रभाग को दैव और मूल सहित अग्रभाग को पैतृक कहा गया है। उसमें अवलंबित कुशों को कुतुक माना गया है। श्राद्ध काल में शरीर, द्रव्य, स्त्री, भूमि, मन, मंत्र तथा ब्राह्मण, इन सात वस्तुओं की शुद्धि पर विशेष ध्यान देना चाहिए। श्राद्ध में तीन वस्तुएं पवित्र मानी गई हैं, दौहित्र, कुतपकाल और तिल। तीन बातें प्रशंसा के योग्य कही गई हैं, शुद्धि, अक्रोध और उतावलेपन का अभाव। सात प्रकार का धन शुद्ध माना गया है, श्रुत, शौर्य, तप, कन्या, शिष्य आदि, कुल परंपरा तथा न्याय वृत्ति से जो भी प्राप्त हुआ हो। इनकी प्राप्ति के उपाय भी सात प्रकार के हैं। पहला कृषि, दूसरा वाणिज्य से प्राप्त धन कुत्सित है, तीसरा शिल्पानुवृत्ति से मिले हुए धन को शुक्ल अर्थात उत्तम कहा गया है, चौथा किए हुए उपकार के बदले में प्राप्त किया हुआ धन शबल अर्थात मध्यम श्रेणी का बताया गया है, पांचवा सूद, छठा साहस और सातवां छल कपट से कमाए हुए धन को कृष्ण अर्थात अधम कहते हैं। अन्यायोपार्जित धन से जो श्राद्ध किया जाता है उससे चांडाल आदि योनियों में पड़े हुए लोगों की ही तृप्ति होती है। मनुष्य धरती पर जो अन्न बिखेरते हैं उससे पिशाच योनि में पड़े हुए पितरों की तृप्ति होती है। स्नान के वस्त्र से धरती पर जो जल गिरता है उससे नीच योनियों में पड़े हुए पूर्वजों की तृप्ति होती है। धरती पर जो सुगंधित जल की बूंदें पड़ती हैं उससे देव योनि में आए हुए पितरों की तृप्ति होती है। पिंड उठाने पर जो अन्न के दाने पृथ्वी पर गिरते हैं उनसे सम्मार्जन का जल पीने वाले विकिर नाम के पितर तृप्ति लाभ करते हैं। श्राद्ध भोजन करके ब्राह्मण लोग जो आचमन और कुल्ला करते हैं उससे पशु योनि के पितर तृप्त हो जाते हैं। श्राद्ध में जो उत्तम माने गए हैं ऐसे ब्राह्मणों का भी वर्णन करता हूँ, देवी ध्यानपूर्वक सुनो। विशिष्ट, श्रोत्री, योगी, वेदवेत्ता, नचिकेत संज्ञक, त्रिविध अग्नियों का सेवन करने वाला अथवा अयंग वाव यह पवते इत्यादि तीन अनुवाकों का अध्ययन और अनुष्ठान करने वाला, मधुवाता त्रितायते इत्यादि तीन ऋचाओं का जप करने वाला, ब्रह्मेतु माम इत्यादि तीन अनुवाकों का अध्ययन और तत्संबंधी व्रत करने वाला पुत्री का पुत्र, जामाता और भांजा, पंचाग्नि कर्म में तत्पर, तपोनिष्ठ, मामा, पिता माता का भक्त, शिष्य, संबंधी, बंधु बांधव, वेदार्थ का ज्ञाता और वक्ता ब्रह्मचारी, सहस्त्रों का दान करने वाला तथा सौ वर्ष की आयु वाला पुरुष, ऐसे ब्राह्मण पंक्ति पावन जानने चाहिए। अपना भांजा या फिर भाई बंधु मूर्ख भी हो तो भी श्राद्ध में उनका त्याग कभी ना करें, उनको भी आमंत्रित करें। देव कर्म में ब्राह्मण की परीक्षा ना करें, किंतु श्राद्ध कर्म में यत्नपूर्वक ब्राह्मण की परीक्षा करें। जो चोर, पतित, नपुंसक और नास्तिक वृत्ति के ब्राह्मण हैं, उन्हें मनुजी ने यज्ञ और श्राद्ध में सम्मिलित करने का निषेध किया है। जो जटाधारी, वेदाध्ययन रहित, दुर्बल, धूर्त तथा शूद्रों के पुरोहित हों, उनका श्राद्ध कर्म में कभी पूजन ना करें। वैद्य, वेतन लेकर देव पूजा करने वाले, मांस विक्रेता तथा व्यापार से अपनी जीविका चलाने वाले ब्राह्मण भी यज्ञ और श्राद्ध में त्याज्य हैं, अर्थात उन्हें भी श्राद्ध के लिए आमंत्रित ना करें। जो गंवार, राजसेवक, बुरे नखों वाला, काले दांतों वाला, गुरु के प्रतिकूल आचरण करने वाला, अग्निहोत्र का त्यागी, सूदखोर, राजयक्ष्मा का रोगी, पशुपालन की वृत्ति से जीने वाला, परिवेत्ता अर्थात अपने बड़े भाई से पहले ही खुद विवाह करने वाला, निराकृति अर्थात किसी अंग से हीन, ब्राह्मण द्वेषी, परिवृत्ति अर्थात परिवेत्ता का बड़ा भाई, कुशीलव अर्थात नाचने गाने वाला, अपकीर्णी अर्थात धर्म से भ्रष्ट हुआ, दुःशील, काना, शूद्र जाति स्त्री से संबंध रखने वाला, उढरी का बेटा, जुआरी, शराबी, कोढ़ी, कलंकित, पाखंडी, रस बेचने वाला, धनुष बाण बनाने वाला, बड़ी बहन के अविवाहित रहते उसकी छोटी बहन से विवाह करने वाला, मित्रद्रोही, पुत्र से शिक्षा लेने वाला, मिर्गी का रोगी, घेंघे वाला, श्वेत कुष्ठी, चुगलखोर, उन्मादी, अंधा तथा वेद की निंदा करने वाला, ये सभी ब्राह्मण श्राद्धों में त्याग देने योग्य हैं। जल के प्रवाह को छिन्न भिन्न करने वाला अथवा उसे रोकने वाला, दूत कर्म करने वाला, वृक्षारोपण की वृत्ति से जीने वाला, कुत्ते से शिकार खेलने वाला, बाज पक्षी से जीविका चलाने वाला, कुमारी कन्या को कलंकित करने वाला, हिंसक शुद्ध वृत्ति से जीने वाला, आचारहीन, बहुत बड़े जन समुदाय की पुरोहिती करने वाला, प्रतिदिन भीख मांगने वाला तथा मुर्दे ढोने वाला, ऐसे ब्राह्मण यत्नपूर्वक त्याज्य हैं। उन्हें भी श्राद्ध के लिए आमंत्रित ना करें। जिनका आचरण निंदित हो, वे अधम द्विज श्रेष्ठ ब्राह्मणों की पंक्ति में बैठने के अधिकारी ही नहीं हैं। इसलिए विद्वान ब्राह्मण देव कार्य और पितृकार्य दोनों में पूर्वोक्त ब्राह्मणों को कभी सम्मिलित ना करे। प्रत्येक मास में अमावस्या आने पर श्राद्ध करना चाहिए।
अष्टका तिथि, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, विषुव योग, अयनारंभ के दिन तथा सामान्यतः सूर्य की प्रत्येक संक्रांति के दिन श्राद्ध करना चाहिए। कृष्ण पक्ष में आद्रा, मघा, रोहिणी आदि नक्षत्रों में श्राद्ध के योग्य द्रव्य और ब्राह्मणों का संयोग प्राप्त होने पर तथा गज छाया, व्यतिपात, भद्रा और वैधृति योग में भी श्राद्ध करना चाहिए। वैशाख की तृतीया, कार्तिक शुक्ला नवमी, माघ की पूर्णिमा और भाद्रपद कृष्णा त्रयोदशी ये युगादि तिथियां मानी गई हैं। माघ मास की सप्तमी को भगवान सूर्य पहले पहल रथ पर आरूढ़ हुए, इसलिए उसे रथ सप्तमी कहते हैं। आश्विन शुक्ला नवमी, कार्तिक की द्वादशी, चैत्र और भादों की तृतीया, फाल्गुनी की अमावस्या, पौष की एकादशी, आषाढ़ की दशमी, माघ की सप्तमी, सावन की कृष्णाष्टमी, आषाढ़, कार्तिक, फाल्गुन, चैत्र और ज्येष्ठ की पूर्णिमाएं ये मनवंतर की आदि तिथियां हैं जो दान के पुण्य को अक्षय करने वाली हैं। मनवंतर आदि तिथि में बारह प्रकार के श्राद्ध करने चाहिए। ये बारह प्रकार के श्राद्ध हैं: नित्य नैमित्तिक, काम्य, वृद्धि श्राद्ध, सपिंडन श्राद्ध, पार्वण श्राद्ध, गोष्ठ श्राद्ध, शुद्धि श्राद्ध, कर्मांग श्राद्ध, दैविक श्राद्ध, क्षयाय श्राद्ध और तुष्टि श्राद्ध। और इन सब में भी सांवत्सरिक अर्थात क्षयाय श्राद्ध श्रेष्ठ माना गया है। प्रतिदिन किए जाने वाले श्राद्ध को नित्य श्राद्ध कहते हैं। उसमें विश्वदेव की पूजा नहीं की जाती। अगर अन्न से श्राद्ध करने की शक्ति ना हो तो केवल जल से भी नित्य श्राद्ध किया जाता है। एकोदिष्ट श्राद्ध का नाम नैमित्तिक श्राद्ध है। अभीष्ट वस्तु की सिद्धि के लिए कामना रखकर जो श्राद्ध किया जाता है उसे काम्य श्राद्ध कहते हैं। विवाह आदि उत्सवों के अवसर पर जो श्राद्ध करते हैं उसे वृद्धि श्राद्ध कहते हैं। ये समाना इत्यादि दो मंत्रों के द्वारा किए जाने वाले श्राद्ध को सपिंडन कहते हैं। अमावस्या आदि पर्वों पर किए जाने वाले श्राद्ध को पार्वण कहते हैं। गौशाला में जो श्राद्ध किया जाता है वह गोष्ठ श्राद्ध होता है। पाप शुद्धि के लिए जो श्राद्ध करते हैं उसे शुद्धि श्राद्ध कहते हैं। गर्भाधान, सोमयाग, सीमंतोन्नयन तथा पुंसवन आदि में जो श्राद्ध किया जाता है वह कर्मांग श्राद्ध है। देवता के उद्देश्य से किए जाने वाले श्राद्ध को दैविक श्राद्ध कहते हैं। जो देशांतर में चला जाए उसकी तुष्टि के लिए घी से श्राद्ध करना चाहिए, इसे तुष्टि श्राद्ध कहते हैं। बारह महीने पर जो श्राद्ध किया जाता है, जिसे आम भाषा में बरसी भी कहते हैं, उसे क्षय अथवा सांवत्सरिक श्राद्ध कहते हैं। जो वर्ष के अंत में क्षया के दिन पिता और माता का आदरपूर्वक श्राद्ध नहीं करते, उनकी की हुई पूजा को मैं नहीं ग्रहण करता। जो मनुष्य पिता की क्षया तिथि को ठीक ठीक नहीं जानता हो, उसे माघ अथवा मार्गशीर्ष की अमावस्या को सांवत्सरिक श्राद्ध करना चाहिए।
अब भगवान शिव देवी पार्वती को श्राद्ध विधि के बारे में बता रहे हैं, जिसका वर्णन आप सभी अगले अध्याय में सुनेंगे। अब सुनिए भगवान शिव की भक्ति से जुड़ी एक सच्ची कहानी। एक बार एक अद्भुत कवि संत थे, जिनका जन्म कर्नाटक में हुआ था। उनका नाम था दासी मैया और वो इतने अच्छे बुनकर थे कि उन्होंने एक बार बहुत बारीक और बहुत सुंदर पगड़ी का कपड़ा बुनना शुरू कर दिया। कपड़ा बुनने में बहुत मेहनत लगती है। बुनते बुनते उनको भी पूरा एक महीना लग गया। आखिरकार उन्होंने वह कपड़ा बुन ही लिया, क्योंकि उनकी कमाई भी इसी से होती थी। फिर एक दिन वह उसे बेचने के लिए बाजार में ले गए। पगड़ी का वह कपड़ा इतना सुंदर था कि किसी ने भी उस कपड़े की कीमत नहीं पूछी। सभी को लगा कि ये तो बहुत महंगा होगा। फिर वह बिना बिके हुए कपड़े के साथ ही वापस आ रहे थे कि रास्ते में उन्हें एक बूढ़ा आदमी बैठा हुआ मिला। उसने दासी मैया की तरफ देखा और देखकर कहा कि बाबा, मैं कांप रहा हूँ, क्या तुम्हारे पास जो कपड़ा है वो मुझे दे सकते हो? दासी मैया बहुत दयालु थे और उन्होंने वह कपड़ा बूढ़े आदमी को दे दिया, जिसे बुनने में उन्हें पूरा एक महीना लगा था। दासी मैया को लगा कि वह बूढ़ा आदमी ठंड के मारे उस कपड़े को ओढ़ लेगा, लेकिन ये क्या हुआ? उस आदमी ने वह कपड़ा खोला और उसके कई टुकड़े कर दिए। एक टुकड़ा अपने सिर पर बांध लिया, दूसरा अपनी छाती पर और दो छोटे-छोटे टुकड़े अपने पैरों और हाथों पर बांधकर वो बैठ गया। दासी मैया उसे बस देखते रहे। उन्हें हैरानी हुई कि उस आदमी ने ये कपड़ा फाड़ क्यों दिया। फिर अचानक से जब बूढ़े आदमी ने देखा कि दासी मैया उसे बहुत ध्यान से देख रहे हैं, तो उसने ही पूछा, क्या कोई दिक्कत है? तो दासी मैया कहने लगे, नहीं, बस ये कपड़ा तो आपका ही है, अब आप चाहें जो इसका करें। फिर दासी मैया उस बूढ़े आदमी को अपने घर पर खाना खिलाने के लिए लेकर गए, लेकिन उनके घर पर खाने के लिए कुछ भी नहीं था। घर पर आए हुए मेहमान को देखकर उनकी पत्नी बोली कि घर में तो इतना खाना भी नहीं कि आप ही खा सकें और आप अपने साथ एक मेहमान और ले आए। अब दासी मैया बड़े परेशान हो गए। महीनों की मेहनत करने के बाद वो जो कपड़ा बुनते, उससे बेचने के बाद जो भी रुपए मिलते, उन्हीं से उनका घर चला करता था और आज उनकी मेहनत भी व्यर्थ गई थी। दासी मैया ने सोचा, घर पर आए हुए अतिथि का अपमान करना ठीक नहीं। तब उन्होंने अपनी पत्नी से कहा कि तुम मेरा मत सोचो, मेरे साथ जो अतिथि आए हैं उनका पेट भरना जरूरी है, इसलिए घर में जो भी तिल फूल है उसे ही बनाकर ले आओ। अब भला देर किस बात की थी? भगवान भी अपने सच्चे भक्त को ज्यादा देर परेशानी में नहीं देख सकते। वह बूढ़ा आदमी और कोई नहीं बल्कि स्वयं भगवान शिव थे। उन्होंने दासी मैया की करुण हालत देखी तो वह अपने वास्तविक रूप में वहां प्रकट हो गए। फिर भगवान शिव ने एक मुट्ठी चावल उनके अनाज के बर्तन में डाल दिया। अब वह बर्तन अक्षय पात्र बन गया, यानी जिसका कभी अंत न हो, जिसमें से जितना भी भोजन मांगो उतना मिलता ही रहे, कभी भोजन समाप्त ही न हो। फिर तो उस बर्तन में रखा हुआ अनाज कभी खत्म ही नहीं हुआ, वो बर्तन कभी खाली ही नहीं हुआ। अब दासी मैया और उनकी पत्नी भगवान के चरणों में गिर पड़े। देखते ही देखते भगवान शिव वहां से अंतर्ध्यान हो गए।
अब दासी मैया और उनकी पत्नी ने उस बर्तन से बहुत से लोगों की मदद की, यानी कि जो लोग भी भूखे होते, जिनके पास पैसे नहीं होते, उन्हें भरपेट भोजन कराते और खुद भी उससे ही भोजन करने लगे। इसीलिए भोलेनाथ को पाने के लिए कुछ ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। बस भोले बाबा के प्रति मन में सच्ची श्रद्धा होनी चाहिए, विश्वास होना चाहिए और आपका मन सही होना चाहिए, सबके प्रति करुणा भाव होना चाहिए। और जब ऐसे भक्त भगवान की शरण में जाते हैं तो बाबा अपने भक्तों की मदद करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। मन में अगर भाव सच्चे हों तो चाहे आपके पास भगवान शिव को अर्पित करने के लिए छप्पन भोग ना हो, तरह तरह की पूजन सामग्री ना हो, भगवान शिव तो एक लोटा जल को ही स्वीकार कर लेते हैं और आपकी जो भी मनोकामना है उसे पूर्ण कर देते हैं। तो ये थी भगवान शिव की भक्ति से जुड़ी एक सच्ची कहानी। उम्मीद है आपको ये Video पसंद आई होगी।